हेलो दोस्तों, वेलकम टू Embibe। आज के session में हम लोग बात करेंगे direction and distance के rotation पर बेस्ड क्वेश्चंस को सॉल्व करने की ट्रिक के बारे में। कैसे इन क्वेश्चंस को बिना डायग्राम के हम सॉल्व करेंगे, आइए क्वेश्चन देखते हैं। एक ये क्वेश्चन हमें यहां पर पूछा जा रहा है, राजन नाम का लड़का सबसे पहले ईस्ट की तरफ फेस करके खड़ा हुआ है। वो 100 डिग्री क्लॉकवाइज यानी कि घड़ी की दिशा में घूमता है, देन उसके बाद 145 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज यानी कि घड़ी के विपरीत दिशा में घूमता है, देन उसके बाद 270 डिग्री क्लॉकवाइज यानी कि 270 डिग्री घड़ी की दिशा में घूमता है, then finally 135 degree anti clockwise यानी कि अंततः 135 डिग्री वो घड़ी के विपरीत दिशा में घूमता है। अब पूछा यह जा रहा है कि फाइनली उसका फेस किस दिशा में है। अगर आप इसको डायग्राम बना करके सॉल्व करेंगे तो यस आंसर तो आ जाएगा, लेकिन थोड़ा ज्यादा समय लगेगा। अब यही समय बचाने के लिए ट्रिक का यूज करेंगे, कैसे आप इन क्वेश्चंस को जल्दी करें। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इनिशियल फेस उसका कहां पे था, ईस्ट डायरेक्शन पे था, ये याद रखना है आपको। फिर उसके बाद जितने भी उसने क्लॉकवाइज या फिर एंटी क्लॉकवाइज rotation लिए हैं उसको आपको सेपरेटली ऐड करना होगा। जैसे कि यहां पर सबसे पहले 100 डिग्री क्लॉकवाइज बताया गया था, तो यहां पर 100 डिग्री यहां पर हमने लिख दिया। 145 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज है तो यहां पर 145 लिख देंगे। देन उसके बाद यहां पर हमें क्लॉकवाइज 270 डिग्री बताया गया है, यहां पर हम 270 डिग्री लिख देंगे। Then finally 135 degree anti clockwise है तो यहां पर 135 डिग्री लिख देंगे। और भी अगर रोटेशंस होते तो हम उसको क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज के नीचे लिख सकते थे। अब हमें क्या करना है, यहां पर इसका सम कर देंगे तो ये हो जाएगा 370, यहां पर हम इसका सम कर देंगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 280। तो जो हमने दोनों का सम किया है, अब हमें क्या करना है, फाइनली इनका डिफरेंस निकालना है। तो यहां पर कोई भी वैल्यू बड़ी हो सकती है, तो यहां पर डिफरेंशिएट का साइन इसलिए हम यूज कर रहे हैं, दोनों का अंतर निकालना है। 370 280 दोनों का डिफरेंस निकालेंगे, आ जाएगा 90 डिग्री, यानी कि फाइनली केवल उसको आप 90 डिग्री rotate करेंगे। कहां से, कहां से, जो फाइनल यहां पर इनिशियल फेस उसका कहां पर था, इनिशियल फेस उसका ईस्ट डायरेक्शन में था, तो बस केवल उसको ईस्ट से हमें 90 डिग्री rotate करना है। एक मन में बात आ रही होगी तो सर 90 डिग्री किधर, क्लॉकवाइज या फिर एंटी क्लॉकवाइज। तो यहां पर जितने भी रोटेशंस आपने लिखे थे दोनों का सम आपने किया था, यहां पर जो वैल्यू बड़ी होगी उस दिशा में आपको rotate करना होगा। ये है 280, ये है 370, ऑफ कोर्स ये नंबर बड़ा है, यानी कि आपको क्लॉकवाइज rotate करना है, सिंपल। तो ईस्ट डायरेक्शन से क्लॉकवाइज अगर आप rotate करेंगे तो आंसर क्या आएगा, आंसर आ जाएगा साउथ। 90 डिग्री rotate करना है ईस्ट से, आंसर आएगा साउथ। इस तरीके से आप इन क्वेश्चंस को कर सकते हैं। तो ये सारा जो एडिशन है ये आप अपने मन में भी कर सकते हो क्वेश्चन को पढ़ते पढ़ते भी, और बहुत ही जल्दी आप इन क्वेश्चंस को इस ट्रिक से सॉल्व कर सकते हैं। कैसा लगा आपको ये ट्रिक मुझे बताइएगा कमेंट बॉक्स में, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसको शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों के साथ और लाइक करना मत भूलिएगा। हमारे ऐप को डाउनलोड करने के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मिल जाएगा। अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट session में। Till then keep practicing, keep imbibing. Thank you.
Keep imbibing. We believe in you.